सीएमओ साहब, हम हैदरगढ़ सीएचसी पे हैं। डॉक्टर साहब, ये तो पूरा अस्पताल का तो बैंड बजा दिया है।
ये हैं प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री और उपमुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक,
आप कब से नहीं आए हॉस्पिटल में? ओटी रूम में कभी खुला ही नहीं ओटी रूम इनका।
जो प्रदेश में घूम घूम कर सरकारी अस्पतालों का जायजा ले रहे हैं।
ओटी रूम चेक किया था आपने? ओटी रूम के दरवाजे गिरे हुए हैं, खिड़कियां टूटी पड़ी हैं, पूरा बंद था, इसमें बदबू इतनी आ रही है।
पहले भी कई अस्पतालों का औचक निरीक्षण कर चुके हैं, लेकिन इस बार वो बाराबंकी के हैदरगढ़ के कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जा पहुंचे, जहां उन्होंने सरकारी अस्पताल की हालत देखी तो फोन पर सीएमओ साहब से बस यही कह दिया कि आपने तो सीएचसी की बैंड बजा दी है।
सीएमओ साहब, हम हैदरगढ़ सीएचसी पे हैं। डॉक्टर साहब, ये तो पूरा अस्पताल का तो बैंड बजा दिया है। आप कब से नहीं आए हॉस्पिटल में? ओटी रूम में कभी खुला ही नहीं ओटी रूम इनका। ओटी रूम चेक किया था आपने? सीएमओ साहब, हम हैदरगढ़ सीएचसी पे हैं। डॉक्टर साहब, ये तो पूरा अस्पताल का तो बैंड बजा दिया है। डॉक्टर साहब, ये तो पूरा अस्पताल का तो बैंड बजा दिया है। आप कब से नहीं आए हॉस्पिटल में?
सरकारी मुलाजिमों की लापरवाही खुलकर डिप्टी सीएम साहब के सामने आ गई।
ओटी रूम में कभी खुला ही नहीं ओटी रूम इनका।
मौके से कई डॉक्टर गायब भी पाए गए। सीएचसी के खस्ता हालातों को देखकर डिप्टी सीएम पाठक खुद को रोक नहीं सके और फोन पर ही उन्होंने सीएमओ साहब की क्लास लगानी शुरू कर दी।
ओटी रूम चेक किया था आपने? ओटी रूम के दरवाजे गिरे हुए हैं, खिड़कियां टूटी पड़ी हैं, पूरा बंद था, इसमें बदबू इतनी आ रही है।
पहले तो उन्होंने ओटी रूम को लेकर और उसके खस्ता हालातों को लेकर सवाल जवाब का सिलसिला शुरू किया और उन्होंने सीएमओ से क्या कुछ पूछा, चलिए वो भी आपको सुनाते हैं।
सीएमओ साहब, हम हैदरगढ़ सीएचसी पे हैं। डॉक्टर साहब, ये तो पूरा अस्पताल का तो बैंड बजा दिया है। आप कब से नहीं आए हॉस्पिटल में? सीएमओ साहब, हम हैदरगढ़ सीएचसी पे हैं। डॉक्टर साहब, ये तो पूरा अस्पताल का तो बैंड बजा दिया है। आप कब से नहीं आए हॉस्पिटल में? ओटी रूम में कभी खुला ही नहीं ओटी रूम इनका। ओटी रूम चेक किया था आपने? ओटी रूम के दरवाजे गिरे हुए हैं, खिड़कियां टूटी पड़ी हैं, पूरा बंद था, इसमें बदबू इतनी आ रही है।
डिप्टी सीएम खुद ही इस बात को कह रहे हैं कि सीएचसी की देखभाल ठीक से नहीं की जा रही है।
आप कब से नहीं आए हॉस्पिटल में? ओटी रूम में कभी खुला ही नहीं ओटी रूम इनका।
जहां बदबू हो तो वहां फिर मरीजों का इलाज कैसे हो सकता है। ये तस्वीरें बता रही हैं कि कोरोना जैसी महामारी के बाद चरमराई स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर सरकार पटरी पर लाने पर भरपूर कोशिश कर रही है, लेकिन जमीनी स्तर पर कोशिशें फेल होती नजर आ रही हैं।
ओटी रूम चेक किया था आपने? ओटी रूम के दरवाजे गिरे हुए हैं, खिड़कियां टूटी पड़ी हैं, पूरा बंद था, इसमें बदबू इतनी आ रही है।
इस सब के बाद जब कई डॉक्टरों को ड्यूटी पर ना पाकर अटेंडेंस रजिस्टर के पन्ने पलटे गए तो वहां भी कुछ ऐसा ही मिला, जिसे जानकर एक बार फिर सीएमओ से फोन पर वही सवाल जवाब का दौर शुरू हो गया।
तो डॉक्टर साहब, आप आओ, देखो समय से जाओ, समय से आओ। आप सुबह से सुबह थे यहाँ? सुबह थे आप यहाँ? अच्छा, ये डॉक्टर ओम प्रकाश कुरील क्यों नहीं आया आज?
तो इसमें लिखा होना चाहिए ना, कहाँ लिखा है? इसमें एब्सेंट लगा हुआ है। और डॉक्टर अनुज चौधरी का भी नहीं आया, इनका क्या है? तो आपने इस पे क्रॉस क्यों नहीं लगाया जब आपने दस्तखत किए नीचे? इनका तिनका वेतन काटो, ठीक है? ये ठीक बात नहीं डॉक्टर साहब, है ना? और अस्पताल परिसर में घास खड़ी है, इसको ठीक कराओ, हमने भी कहा है। और जो आपका ओटी है पूरा बंद पड़ा हुआ है। नहीं, ओटी में है ही नहीं, ओटी में बदबू आ रही है, ओटी कभी खुला ही नहीं तुम्हारा।
प्रदेश में बिगड़ी स्वास्थ्य व्यवस्था को सरकार की सख्ती वाली ऑक्सीजन की जरूरत है, शायद तभी उसमें फिर से जान फूंकी जा सके।
तो इसमें लिखा होना चाहिए ना, कहाँ लिखा है?
एक तरफ सरकार और प्रशासन स्वास्थ्य व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए हर साल करोड़ों रुपए का बजट पास तो कर देता है, लेकिन उसके बावजूद हजारों कमियां साफ तौर पर दिखाई देती हैं।
इसमें एब्सेंट लगा हुआ है। और डॉक्टर अनुज चौधरी का भी नहीं आया, इनका क्या है? इनसे पूछो डॉक्टर साहब से, ओटी काम करने लायक है? इन्हीं से पूछो लो अपने आदमी से, बताओ ओटी।